कैसे हैं आप दोस्तों, मैं हूं कबीर। दोस्तों vivo की टी सीरीज़ में सबसे पहले लॉन्च हुआ vivo T3, उसके बाद लॉन्च हुआ vivo का T3x और एंड में लॉन्च हो गया है यहाँ पे vivo का T3 Lite। तो इन तीनों फ़ोनों में एक एक करके देखेंगे कि क्या कुछ vivo ने ऐड किया, प्राइस के हिसाब से क्या चेंजेस करे, प्राइस कम भी है ज़्यादा भी है, सारे प्राइस के फ़ोन यहाँ पे vivo के अवेलेबल है। दस हज़ार रुपये से इसकी vivo की टी थ्री सीरीज़ स्टार्ट हो जाती है और बीस हज़ार रुपये तक आती है। इन पर बहुत अमेजिंग डिस्काउंट वगैरह भी चल रहा है, वो भी मैं आगे आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो एंड तक देखिएगा और चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले अनबॉक्स करके देखते हैं vivo T3 में हमें क्या क्या मिलता है। तो ये सारी एक्सेसरीज vivo T3 में मिल जाती हैं बीस हज़ार रुपये के हिसाब से। कुछ user manual, SIM ejector tool और एक मिलता है यहाँ पर ट्रांसपेरेंट सा कवर। क्वालिटी वगैरह कवर की आपको बढ़िया मिलेगी। फिर रखी मिलती है एक data cable type C to USB connectivity के साथ है। क्वालिटी वगैरह इसकी काफ़ी बढ़िया और लेंथ वगैरह भी अच्छी है। फिर रखा मिलता है हमें ये अडेप्टर, चवालीस वाट का ये अडेप्टर है, fast charging के साथ, यूएसबी कनेक्टिविटी के साथ। क्वालिटी वगैरह दोस्तों अडेप्टर की भी बहुत ही ज़बरदस्त है। फिर आता है हमारा फ़ोन, ब्लू कलर में हमने इसको मंगाया है। डिटेल लुक इसका बाद में देखेंगे। अब देख लेते हैं टी थ्री एक्स में क्या कुछ मिलता है, जिसका प्राइस है साढ़े तेरह हज़ार रुपये के हिसाब से। रखे मिलते हैं ये कुछ यूज़र मैनुअल वगैरह। फिर रखा मिलता है ये ट्रांसपेरेंट सा कवर, क्वालिटी वगैरह इस कवर की आपको बढ़िया मिलेगी। सॉफ्ट सिलिकॉन कवर दिया गया है तो इस चीज़ में ये बढ़िया है। फिर मिलता है यहाँ पर रखा हुआ सिम इजेक्टर टूल, काफ़ी बढ़िया सी ऑर्गेनाइज तरीके से रखा हुआ है। एक मिलती है data cable type C to USB connectivity के साथ है। क्वालिटी लेंथ वगैरह काफ़ी बढ़िया मिलती है। चवालीस वाट का ये अडेप्टर मिलता है साथ में। दोस्तों टी थ्री के साथ भी चवालीस वाट का अडेप्टर साथ में था और टी थ्री एक्स में भी। ग्रीन कलर में हमने इसको मंगाया, डिटेल लोग इसका बाद में देखेंगे। अब देख लेते हैं टी थ्री लाइट में क्या मिलता है। इसका प्राइस साढ़े दस हज़ार रुपये। ये रखे मिलते हैं कुछ वारंटी कार्ड और कोई गाइड वगैरह, ये एक जैसी एक सिम इजेक्टर टूल इतने बढ़िया तरीके से रखा हुआ नहीं दिया गया। फिर मिलता है ट्रांसपेरेंट सा कवर, क्वालिटी वगैरह इस कवर की भी आपको अच्छी मिलेगी। सॉफ्ट सिलिकॉन है, कवर सारे फ़ोनों में एक जैसा ही है इसके। फिर मिलती है data cable type C to USB connectivity के साथ है, इसमें भी आपको क्वालिटी वगैरह बढ़िया मिलेगी। इस फ़ोन के साथ अडेप्टर नहीं आएगा, वो आपको अलग से लेना पड़ेगा। ग्रीन कलर में हमने हमारा फ़ोन मंगाया। उसके अलावा दोस्तों ये तीनों फ़ोनों की डिज़ाइनिंग है, यहाँ पर डिज़ाइनिंग कलर वगैरह काफ़ी बढ़िया। तीनों ही फ़ोनों के बैक पे आपको जो टेक्सचर मिलेगा वो मैट फिनिश का मिलेगा। प्राइस के हिसाब से Vivo T3 के अंदर बिल्कुल प्लेन सरफेस दिया गया है, टी थ्री एक्स में थोड़ी डिजाइनिंग है और टी थ्री में आपको डायमंड कट वाला डिज़ाइन मिलेगा। कैमरे के मॉड्यूल में भी आपको फ़र्क मिलेगा। प्राइस के हिसाब से टी थ्री लाइट का आपको एवरेज सा मिलेगा, टी थ्री एक्स का राउंड शेप में दिया हुआ है और टी थ्री में आपको प्रीमियम सा डिज़ाइन दिया हुआ है। तो इस चीज़ का आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। तीनों फ़ोनों में प्राइस के हिसाब से थोड़े थोड़े डिफरेंस दिए गए हैं डिज़ाइन में भी, और बॉक्स के अंदर तो चार्जर भी नहीं दिया गया कम प्राइस के साथ। सबसे पहले कवर कर लेते हैं टी थ्री लाइट हमें क्या मिलता है साढ़े दस हज़ार में। इसकी डिज़ाइनिंग वगैरह काफ़ी बढ़िया है। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर I P sixty four rating दी गई है, कम प्राइस में भी काफ़ी बढ़िया I P rating दी गई है। पीछे का जो डिज़ाइन है पूरा प्लास्टिक में है। इसका जो वेट है वन एट्टी फाइव ग्राम का है। तो यहाँ पे मैट फिनिश की वजह से यहाँ पे स्क्रैचेस वगैरह जल्दी नहीं आएंगे। तो डिजाइनिंग में तो बढ़िया फ़ोन है। ऑन कर लेते हैं सर और देख लेते हैं इंटरनल फीचर्स वगैरह। कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको यूज़र इंटरफेस मिलेगा, काफ़ी सही सा यूज़र इंटरफेस है। ब्लॉटवेयर इतने ज़्यादा नहीं है जितने यूजुअली अब आने लगे हैं, काफ़ी सारी कंपनीज बहुत सारे ब्लॉटवेयर डाल के देने लगी हैं, तो इस चीज़ में आपको बढ़िया मिल जाएगा। लेकिन एक चीज़ में ये ज़्यादा अच्छा नहीं है इसके डिस्प्ले डिज़ाइनिंग में। ये नॉच वाला डिज़ाइन है, जबकि पंच होल वाला डिज़ाइन अब कॉमनली आने लगा है काफ़ी सारे फ़ोनों में। तो इस चीज़ के अंदर मुझे थोड़ी सी कमी लगी। बेजल्स और चिन वगैरह भी काफ़ी एवरेज है इस फ़ोन के। अब देख लेते हैं यहाँ पे पिक्चर क्वालिटी कैसी है। तो दोस्तों डिस्प्ले में कलर्स वगैरह काफ़ी सही है, डिटेलिंग वगैरह भी अच्छी है।
इस फ़ोन की जो डिस्प्ले है वो एलसीडी है, six point five six inches का डिस्प्ले साइज़ है। एक कमी आपको मिलेगी कि इसके अंदर फुल एच डी प्लस का सपोर्ट नहीं है, सिर्फ एच डी प्लस का सपोर्ट है। पी पी I भी थोड़े कम है, टू सिक्सटी नाइन है। तो प्राइस के हिसाब से यहाँ पे vivo ने काफ़ी कुछ कट कर लिया है, इसके अंदर फुल एच डी प्लस का सपोर्ट हटा दिया और यहाँ पे पी पी I वगैरह भी काफ़ी एवरेज से दिए गए, तो प्राइस के हिसाब से काफ़ी कुछ कट कर दिया गया है। अब सेटिंग में चल के देख लेते हैं रिफ्रेश रेट आपको कैसा मिलेगा इस फ़ोन के अंदर। तो यहाँ पे मैक्सिमम जो रिफ्रेश रेट दिया गया वो नाइन्टी हर्ट्ज़ का दिया गया, तो ये भी काफ़ी एवरेज से मिलेगा। साढ़े दस हज़ार रुपये के हिसाब से नाइन्टी हर्ट्ज़ तो कम ही है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ भी आने लगा है कॉम्पिटिशन को अगर देखा जाए। कंप्लीट फिजिकली लुक की बात करें तो दोस्तों नीचे की तरफ आपको मिलेंगे एक टाइप सी पोर्ट, यहाँ पे मिलेगा एक माइक और थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक। ऊपर की साइड में मिलेगा आपको स्पीकर, स्पीकर नीचे की साइड में नहीं ऊपर की साइड में इस फोन में। राइट साइड में मिलेगा on off button, volume control keys और फिंगरप्रिंट सेंसर। और लेफ्ट साइड में मिलेगा यहाँ पर सिम लगाने का स्पेस। इस फोन के अंदर आप दो सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते। इस फोन का सिम स्लॉट हाइब्रिड है। इसी के साथ one twenty eight G B storage है, जिसमें से यहाँ पे लगभग साढ़े इक्कीस जी बी के आसपास डिटेक्ट होकर मिलेगी, जो ओ एस कंजप्शन में चली जाती है। फोर जी बी रैम है, आप फोर जी बी वर्चुअली और इसको अपग्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो रैम की टोटल परफॉर्मेंस मिल जाएगी वो आपको एट जी बी में मिल जाएगी। वहीं पे सॉफ्टवेयर की बात करें तो यहाँ पर एंड्रॉइड का आपको बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाएगा फोर्टीन। तो सॉफ्टवेयर के मामले में काफ़ी बढ़िया फ़ोन हो जाता है। मल्टीटास्किंग वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस की गई है इस फ़ोन के अंदर। उसके अलावा दोस्तों टच का जो रिस्पॉन्स वगैरह वो भी काफ़ी फास्ट है। एप्लीकेशंस वगैरह भी यहाँ पे काफ़ी फास्टली ओपन हो रही है। प्राइस के हिसाब से यहाँ पे जो प्रोसेसर की परफॉर्मेंस दी गई है वो काफ़ी बढ़िया दी गई है। तो यहाँ पे आपको बढ़िया सा प्रोसेसर मिल जाता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्सटी थ्री हंड्रेड, जिसमें आप ईजिली गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। और अगर आप सोशल मीडिया वगैरह यूज़ करते हैं, मल्टीटास्किंग वगैरह करते हैं, तो उस हिसाब से भी काफ़ी fast processor दिया गया। साढ़े दस हज़ार रुपये में दोस्तों काफ़ी बढ़िया चीज़ दी गई है यहाँ पे प्रोसेसर के हिसाब से। उसके अलावा यहाँ पे बात करें इसकी ओवरऑल परफॉर्मेंस की, तो आपको यहाँ पे हैंग या लैग टाइप का इशू नहीं देखने को मिलेगा। अगर आप ज़्यादा हैवी गेमिंग करेंगे तो ये सारे इशूज़ आपको देखने को मिलेंगे, जैसे हीटिंग प्रॉब्लम या हैंग करने लगेगा। तो इस चीज़ के लिए आप ध्यान रखिएगा। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है इस फ़ोन के अंदर और मैक्सिमम जो ये चार्जर सपोर्ट करता है वो फिफ्टीन वाट का होता है। और यहाँ पे चार्जर भी साथ में नहीं है, वो आपको अलग से ख़रीदना पड़ेगा। तो इस चीज़ के लिए आपको थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट मिलेगी कि इस फ़ोन में ज़्यादा fast charging नहीं है। कैमरे की बात करें तो बैक पे आपको दो कैमरे, मेन कैमरा इसका 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा दिया गया है और फ्रंट कैमरा यहाँ पे 8 मेगापिक्सल का दिया गया है। तो कैमरे के मेगापिक्सल तो काफ़ी अच्छे, पिक्चर क्वालिटी देख लेते हैं कैसी है। तो यहाँ पे कैमरे के अंदर सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, night mode, portrait mode, photo mode, video mode और मोर के अंदर आपको लाइव फोटो का ऑप्शन मिल जाएगा, टाइम लैप्स वगैरह के भी ऑप्शन मिल जाएंगे। कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको इसकी पिक्चर क्वालिटी मिलेगी। प्राइस के हिसाब से दोस्तों कैमरा इसका बहुत ही ज़बरदस्त दिया गया और काफ़ी फ़ोनों के जैसे कैमरे हैं रेडमी के, लावा वगैरह के भी इस रेंज में फ़ोन आते हैं, तो उनके फ़ोनों के हिसाब से तो इस फ़ोन का कैमरा काफ़ी अच्छा मिल जाएगा आपको। तो vivo के टी थ्री लाइट के अंदर जो इसका बिगनिंग फ़ोन है टी सीरीज़ का, आपको ये सारे फीचर्स मिल जाते हैं। इसका जो प्राइस है दस हज़ार पाँच सौ रुपये, इस पर पाँच सौ रुपये का भी डिस्काउंट चल रहा है, तो ये दस हज़ार रुपये का कॉस्ट करेगा। तो प्राइस के हिसाब से दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त फ़ोन है, 5g कनेक्टिविटी भी मिल जाती है।
ये इसका बेस वेरिएंट है, इसमें सिक्स जी बी भी आता है। अगर आप थोड़े से पैसे एक्स्ट्रा देंगे तो vivo का ये टी थ्री एक्स आपको मिल जाएगा, जो कि इससे अपर मॉडल है। इसका जो प्राइस है दोस्तों तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये बेसिक वाले का, जैसे फोर जी बी रैम और one twenty eight G B storage में सिक्स जी बी रैम वाला भी वेरिएंट आता है। उसके अलावा दोस्तों इसमें भी आपको ज़बरदस्त से डिजाइनिंग मिलेगी, पीछे मैट फिनिश का टेक्सचर मिलेगा और फैदर डिज़ाइन मिलेगा। स्क्रैचेस वगैरह इस पर जल्दी नहीं आएंगे। पीछे का जो पूरा डिज़ाइन दिया गया वो मैट फिनिश के अंदर दिया गया है। साइड में आपको प्लास्टिक मिलेगा और बैक पैनल भी इसका कंप्लीट प्लास्टिक का ही है। उसके अलावा I P sixty four rating के साथ आता है तो पानी वगैरह से काफ़ी हद तक सेफ रहेगा। वन नाइन्टी नाइन इसका ग्राम है। तो आपका इसका डिजाइनिंग कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसका यूज़र इंटरफेस मिलेगा। वैसे vivo के सारे फ़ोनों में लगभग एक जैसा यूज़र इंटरफेस है, प्राइस के हिसाब से आपको कुछ मेजर चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। यहाँ पे मल्टीटास्किंग भी काफ़ी सही है इस फ़ोन के अंदर। और डिस्प्ले डिज़ाइनिंग की बात करूँ तो ये काफ़ी बढ़िया है। ड्रॉप पंच होल वाला आपको डिज़ाइन मिलेगा, बेजल्स और नीचे की चिन वगैरह भी काफ़ी छोटी मिलेगी। टी थ्री लाइट से काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन है। डिस्प्ले क्वालिटी की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर आपको कलर्स वगैरह ज़्यादा अच्छे मिलेंगे टी थ्री लाइट के मुकाबले में। कलर्स की ब्राइटनेस वगैरह भी अच्छी। इसके अंदर जो डिस्प्ले यूज़ की गई एल सी डी है, सिक्स पॉइंट सेवन टू इंच का डिस्प्ले साइज़ है और इसके अंदर आपको फुल एच डी प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा, जो कि टी थ्री लाइट में नहीं मिल रहा था। उसके अलावा इस फ़ोन की जो आपको पीक ब्राइटनेस मिलेगी वो थाउजेंड निट्स तक मिलेगी, तो इस चीज़ में भी काफ़ी बढ़िया हो जाता है, काफ़ी ब्राइट है। तो टी थ्री लाइट से काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड किया गया है टी थ्री एक्स के अंदर, तो ये काफ़ी सारी चीज़ें आपको अच्छी मिल जाएंगी। रिफ्रेश रेट की बात करें तो सेटिंग में चल के वो भी चेक कर लेते हैं। इस फ़ोन के अंदर आपको जो मैक्सिमम रिफ्रेश रेट मिलेगा वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का मिलेगा, तो ये चीज़ भी आपको सही मिल जाती है। तीन हज़ार रुपये का मेजर फ़र्क है इन दोनों फ़ोनों में, जिसमें आपको डिस्प्ले के अंदर काफ़ी सारे चेंजेस मिल जाते हैं, जैसे फुल एच डी प्लस का सपोर्ट, इसी के साथ काफ़ी अच्छा रिफ्रेश रेट और डिस्प्ले ब्राइटनेस और डिज़ाइनिंग वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव की गई है टी थ्री एक्स में। कंप्लीट फिजिकली लुक की बात करें तो नीचे की तरफ आपको मिलेंगे स्पीकर, टाइप सी पोर्ट, एक माइक और थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक। ये सारी चीज़ें नीचे की तरफ है। ऊपर की तरफ आपको प्लेन सा सरफेस मिलता है। इस फ़ोन में नॉइज़ कैंसलेशन माइक नहीं दिया गया। राइट साइड पे मिलेंगे आपको on off button, volume control keys और फिंगरप्रिंट सेंसर, जिसकी स्पीड वगैरह भी आपको काफ़ी फास्ट मिल जाएगी। और लेफ्ट साइड पे मिलेगा यहाँ पे सिम लगाने का स्पेस। इस फ़ोन के अंदर आप दो सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते। इस फ़ोन का सिम स्लॉट भी हाइब्रिड है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको जो one twenty eight G B storage मिलती है तो लगभग इक्कीस जी बी प्लस के आसपास यहाँ पे आपको स्टोरेज डिटेक्ट होकर मिलती है, तो यूज़ करने के लिए स्टोरेज वगैरह ठीक ठाक मिलती है। रैम की बात करूँ तो फोर जी बी इसमें भी आपको रैम मिलेगी, फोर जी वर्चुअली आप और अपग्रेड कर सकते हो, तो यहाँ पे आपको एट जी बी की टोटल परफॉर्मेंस मिल जाएगी। एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन मिल जाएगा यहाँ पे फोर्टीन। इसी के साथ दोस्तों इस फ़ोन के अंदर आपको टू इयर्स का सॉफ्टवेयर अपडेट और थ्री इयर्स का सिक्योरिटी अपडेट भी मिल जाएंगे। तो यहाँ पे अपडेटिंग वगैरह भी काफ़ी बढ़िया तरीके से मिल जाएगी इस फ़ोन के अंदर, ये चीज़ बढ़िया मिल जाएगी। यहाँ पे बात करें इसकी परफॉर्मेंस की तो टच वगैरह का रिस्पॉन्स जो है काफ़ी फास्ट है, परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी है। इस फ़ोन के अंदर जो प्रोसेसर यूज़ किया गया वो काफ़ी बढ़िया प्राइस के हिसाब से। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स जनरेशन वन का प्रोसेसर यूज़ किया गया है, जो कि आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दे देगा मल्टीटास्किंग में, गेमिंग में। अगर आप इसके अंदर हैवी गेमिंग वगैरह करते हैं उस चीज़ के हिसाब से भी ये काफ़ी बढ़िया आपको परफॉर्मेंस दे देगा। इस फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया, काफ़ी सारी एप्लीकेशन वगैरह भी ओपन की इस फ़ोन में, लेकिन यहाँ पे मुझे किसी भी तरीके का हैंग या लैग टाइप का इशू देखने को नहीं मिला। हैवी गेमिंग भी आप कर सकते हैं, इसका सिक्स जी बी वाला वेरिएंट आता है वो लेंगे तो यहाँ पे आपको जो इसके अंदर थोड़े बहुत हीटिंग इशू है वो भी ये आपको बिल्कुल देखने को नहीं मिलेंगे। बात करें दोस्तों इसकी बैटरी वगैरह की तो सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी है।
बैटरी के हिसाब से इसके अंदर एम एच वगैरह काफ़ी बढ़िया दिए गए और 44 वाट का चार्जर आपको साथ में मिलता है। तो काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्जिंग भी और बैटरी की यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। कनेक्टिविटी की बात करें तो दोस्तों इस फ़ोन के अंदर आप दोनों सिम 5G यूज़ कर सकते हैं। दोनों सिम 5G compatibility के साथ आती हैं। 5G बैंड वगैरह भी काफ़ी ज़बरदस्त दिए गए इस फ़ोन में। और यहाँ पे आपको बैक पे कैमरे की बात करें तो दो कैमरे मिल जाएंगे देखने को। इसका जो मेन कैमरा वो फिफ्टी मेगा का है, वाइड एंगल व्यू के साथ, उसी के साथ टू मेगा का डेप्थ कैमरा मिल जाएगा और फ्रंट कैमरा यहाँ पे एट मेगा का मिल जाएगा। तो मेगापिक्सल इस फोन में काफ़ी अमेजिंग है। अब देख लेते हैं पिक्चर क्वालिटी कैसी है, सारे ऑप्शन मिल जाएंगे आपको कैमरे के अंदर। जैसे आपको नाइट मोड मिल जाएगा, पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन दिया गया, फोटो मोड, वीडियो मोड और मोर के अंदर और भी काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे लाइव फोटोज़ वगैरह और फिफ्टी मेगापिक्सल का डेट के ऑप्शन। कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको पिक्चर क्वालिटी मिलेगी, कलर्स वगैरह इसमें भी अच्छे। इस फ़ोन का कैमरा टी थ्री लाइट से ज़्यादा अच्छा मिलेगा आपको टी थ्री एक्स में। प्राइस अपग्रेड हो रहा है, चीज़ अपग्रेड हो रही है, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चेंजेस कर दिए vivo ने। तो यहाँ पे डिटेलिंग वगैरह भी इस फ़ोन में काफ़ी बढ़िया मिलेगी आपको कैमरे की। इसका दोस्तों जो प्राइस है तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये बेसिक वाले वेरिएंट का फोर वन ट्वेंटी एट में, जिसमें भी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सा डिस्काउंट चल रहा है, लगभग पंद्रह सौ रुपये का डिस्काउंट है, जिससे इसका प्राइस बारह हज़ार रुपये हो जाता है। तो बारह हज़ार रुपये में टी थ्री बहुत ही ज़बरदस्त डील है। इस सीरीज़ का दोस्तों सबसे आखिरी फ़ोन है यहाँ पे vivo का टी थ्री, जो कि काफ़ी एक्सपेंसिव है, बीस हज़ार रुपये का। इसके अंदर लगभग आपको सारे फीचर्स टी थ्री लाइट और टी थ्री एक्स अच्छे मिलेंगे। इस फ़ोन पे भी दोस्तों काफ़ी अमेजिंग डिस्काउंट चल रहा है। इसमें जो बेसिक वेरिएंट आता है eight one twenty eight G B का आता है, जिसका प्राइस है बीस हज़ार, लेकिन यहाँ पे डिस्काउंट बहुत अच्छे चल रहे हैं, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। यहाँ पे इसकी बात करें डिज़ाइनिंग वगैरह की, तो आपको बैक पे तीन कैमरे का सपोर्ट मिल जाएगा। डायमंड कट वाले डिज़ाइन दी गई है, तो मैट फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है, तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। स्क्रैचेस वगैरह जल्दी नहीं आएंगे। अलावा पीछे का जो उसका पूरा डिज़ाइन दिया गया वो प्लास्टिक में दिया गया है। I P fifty four rating के साथ आता है। इस फ़ोन के अंदर I P rating कम है, प्राइस इसका सबसे ज़्यादा, लेकिन I P rating सबसे कम दी गई है। उसके अलावा यहाँ पे वेट वगैरह की बात करें तो वन एट्टी सिक्स ग्राम के आसपास आपको इसका वेट मिलेगा। साइड थिकनेस की बात करूँ तो स्लिम काफ़ी ज़्यादा है, ये फ़ोन seven point eight three M M की साइड थिकनेस है। यहाँ पे दोस्तों फिंगरप्रिंट वगैरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी इस फ़ोन में। इस फ़ोन का यूजर इंटरफेस दोस्तों कुछ इस तरीके से दिया हुआ है। यहाँ पे काफ़ी बढ़िया से एप्लीकेशन वगैरह दिए गई हैं। ब्लॉटवेयर वगैरह इसकी पूरी सीरीज़ में मिलेंगे आपको, थोड़ी बहुत एप्लीकेशन हर जगह मिलेंगे। यहाँ पे जो मल्टीटास्किंग है इसकी पूरी सीरीज़ के अंदर आपको बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मिलेंगे। टी सीरीज़ के अंदर यहाँ पे मल्टीटास्किंग को बहुत ज़्यादा इन्हेंस कर दिया गया है। आपको ऐप ड्रॉयर के अंदर और भी एक और ऐप ड्रॉयर खोलने का ऑप्शन मिल जाएगा। डिस्प्ले डिजाइनिंग की बात करें तो ड्रॉप पंच होल वाला डिज़ाइन है। बेजल्स और नीचे की चिन वगैरह सबसे ज़्यादा छोटी है इसकी, टी थ्री एक्स से भी ज़्यादा छोटी है। और यहाँ पर ड्रॉप पंच होल का जो डिज़ाइन दिया गया है वो भी ज़्यादा अच्छा है यहाँ पे टी थ्री एक्स के कंपेयर में। तो यहाँ पर डिस्प्ले की डिज़ाइनिंग तो काफ़ी बढ़िया है। कलर्स वगैरह इसमें भी आपको काफ़ी अच्छे मिलेंगे। डिटेलिंग वगैरह इसमें सबसे ज़्यादा है। टी थ्री लाइट और टी थ्री एक्स से ज़्यादा अच्छे कलर्स आ रहे हैं इस फ़ोन में। इस फ़ोन के अंदर जो डिस्प्ले यूज़ की गई है वो एमोलेड यूज़ की गई है। सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचज़ का डिस्प्ले साइज़ है और इसके अंदर फुल एच डी प्लस का सपोर्ट भी मिल जाता है। फ़ोन के अंदर आपको जो पी पी I मिलेंगे वो थ्री नाइन्टी फाइव मिलेंगे, ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। और अट्ठारह सौ निट्स तक इसकी पीक ब्राइटनेस जाएगी, तो ब्राइटनेस के मामले में सबसे ज़्यादा बढ़िया फ़ोन हो जाता है यहाँ पे।
सेटिंग में चल के इसका रिफ्रेश रेट वगैरह भी चेक कर लेते हैं कि कैसा रिफ्रेश रेट मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे हमें जो रिफ्रेश रेट मिल रहा है वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का मिल रहा है, तो ये चीज़ भी इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। प्राइस के हिसाब से सारी चीज़ अच्छी दी गई है, डिस्प्ले डिजाइनिंग भी, और यहाँ पे एमोलेड का सपोर्ट मिल जाता है तो बहुत ही बढ़िया हो जाता है। इसी के साथ दोस्तों इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिल जाएगा, जिसकी यहाँ पे एक्यूरेसी वगैरह काफ़ी बढ़िया, काफ़ी फास्टली यहाँ पे अनलॉक किया जा रहा है। तो ये चीज़ भी आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट इस फोन में देखने को मिल जाएगा। कंप्लीट फिजिकली लुक की बात करें तो नीचे की तरफ आपको मिलेंगे स्पीकर, टाइप सी पोर्ट, एक माइक और सिम लगाने का स्पेस। इस फोन में थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक नहीं है, ये चीज़ की आपको थोड़ी सी कमी मिल जाएगी। ऊपर की साइड मिलता है noise cancellation mic, right side पे मिलते हैं इसके यहाँ पे on off button, volume control keys, और लेफ्ट साइड पे मिलता है बिल्कुल प्लेन सा सरफेस। इस फोन के अंदर भी आप दो सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते। इस फोन का सिम स्लॉट भी आपको हाइब्रिडेड मिलेगा। इंटरनल स्टोरेज भी यहाँ पर वन ट्वेंटी एट जी बी है इस फोन की, जिसमें लगभग बीस जी बी के आसपास आपको डिटेक्ट करके दी जाएगी। और यहाँ पे बात करें इसके अंदर रैम की, तो इसके अंदर रैम का जो बेसिक वेरिएंट है वो एट जी बी है। एट जी बी वर्चुअली यहाँ पे और अपग्रेड करने का ऑप्शन है, तो टोटल जो रैम की परफॉर्मेंस मिल जाएगी आपको अगर आप अपग्रेड करते हैं तो यहाँ पे सिक्सटीन जी बी की मिल जाएगी। एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन दिया गया है यहाँ पे फोर्टीन, और आने वाले टाइम में आपको इसके अंदर सिक्योरिटी अपडेट्स और ओ एस अपडेट भी देखने को मिल जाएंगे। तो इस चीज़ के मामले में काफ़ी बढ़िया हो जाता है vivo. वैसे vivo के अंदर यहाँ पे यूज़र इंटरफेस काफ़ी अच्छा मिलता है और जितनी भी कंपनी है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। एप्लीकेशंस वगैरह की बात करें तो दोस्तों काफ़ी फास्टली एप्लीकेशंस ओपन हो रही हैं, डिले वगैरह इतना ज़्यादा नहीं है। परफॉर्मेंस तो दोस्तों प्राइस के हिसाब से बहुत बढ़िया दी गई है यहाँ पे vivo के अंदर। इस फोन के अंदर आपको जो प्रोसेसर मिलेगा वो मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवेंटी टू हंड्रेड प्रोसेसर मिलेगा फोर नैनोमीटर में। इस फोन की परफॉर्मेंस आपको बहुत ही बढ़िया मिल जाएगी, हैवी गेमिंग के हिसाब से फुली कंपैटिबल है। यहाँ पे हैंग वगैरह इस फोन में आपको बिल्कुल देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे प्रोसेसर भी टॉप दिया गया और यहाँ पे प्राइस के हिसाब से रैम भी काफ़ी अच्छी दी गई है। तो अगर आप यहाँ पे मल्टीटास्किंग करते हैं, आप सोशल मीडिया वगैरह ज़्यादा यूज़ करते हैं, ऑफिस का कोई काम या वीडियो एडिटिंग वगैरह आप करना चाहते हैं, तो इस फ़ोन के अंदर आप कर सकते हैं। vivo की टी सीरीज़ के अंदर ये टॉप फ़ोन है, तो यहाँ पे परफॉर्मेंस इसकी इस हिसाब से दी गई है। बैटरी की बात करें, इसके अंदर आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलेगी, फोर्टी फोर वाट का यहाँ पर अडेप्टर साथ में मिल रहा है, तो fast charging भी मिल जाती है और बैटरी बैकअप भी काफ़ी बढ़िया है। बैटरी की हेल्थ वगैरह का ऑप्शन भी दिया गया है यहाँ पे, अगर बैटरी ख़राब होगी तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं यहाँ के सेटिंग में कि आपका बैटरी का कितना बैकअप बाकी बचा है। तो इस चीज़ में मामले में काफ़ी बढ़िया हो जाता है फ़ोन। ये 5g कनेक्टिविटी के साथ आता है, आप इसके अंदर डुअल सिम 5g यूज़ कर सकते हैं। बैक पे आपको यहाँ पे तीन लेंस का सपोर्ट मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको लेंस भी मिल जाएंगे और कैमरे भी मिल जाएंगे। इस फ़ोन का आपको जो मेन कैमरा मिलेगा वो फिफ्टी मेगापिक्सल का मिलेगा। इस फ़ोन के अंदर आपको इमेज सेंसर भी मिल जाएगा I M X eight eight two, तो ये काफ़ी बढ़िया हो जाता है। टू मेगापिक्सल का एक एडिशनल कैमरा मिल जाएगा जो कि डेप्थिंग वगैरह को काफ़ी बढ़िया से शूट करेगा। इसी के साथ दोस्तों इस फ़ोन के अंदर आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल जाएगा। तो मेगापिक्सल तो इस फ़ोन का सबसे हाई है, फ्रंट में भी और बैक में भी। तो यहाँ पे आपको ये सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे night mode, portrait mode, video mode, photo mode. Vivo का आप कोई भी फ़ोन लें टी सीरीज़ के अंदर बेसिक से लेकर एडवांस तक आपको ऑप्शन जो कैमरे के अंदर है बिल्कुल एक जैसे ही मिलते हैं। पिक्चर क्वालिटी में काफ़ी बड़ा फर्क मिल जाता है इसके अंदर। यहाँ पे आपको जो vivo के टी थ्री एस की जो पिक्चर क्वालिटी है इन सारे फ़ोनों से अच्छी दी गई है, टी थ्री एक्स से टी थ्री लाइट से। इसके अंदर दोस्तों डिटेलिंग वगैरह भी अच्छी आ रही है और कलर कंट्रास्ट भी काफ़ी बढ़िया आ रहा है। प्राइस हाई है तो यहाँ पे चीज़ें काफ़ी बढ़िया दी गई हैं। इसके ऊपर दोस्तों सबसे बढ़िया डिस्काउंट चल रहा है। इस फ़ोन का प्राइस है बीस हज़ार रुपये, लेकिन अभी थर्टी फाइव हंड्रेड का इस फ़ोन पर डिस्काउंट चल रहा है, जिससे इसका प्राइस हो जाता है सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये।
तो सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये के अंदर एक काफ़ी बढ़िया सा आपको फ़ोन मिल जाता है। वैसे टी सीरीज़ के अंदर ये टॉप फ़ोनों में से एक फ़ोन है। उसके अलावा फीचर के हिसाब से भी कोई कमी नहीं दी गई। fast charger दिया गया, एमोलेड स्क्रीन दी गई है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया। बस एक इसके अंदर आपको छोटी सी कमी मिलेगी, इसमें थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक लगाने का स्पेस नहीं दिया गया, बस ये माइनर सी कमी मिलेगी। वैसे इसके लिए ब्लूटूथ आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ओवरऑल सारी चीज़ें काफ़ी बढ़िया दी गई हैं। वैसे दोस्तों आपको इन तीनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे इन तीनों में से सबसे ज़्यादा जो वैल्यू फॉर मनी फ़ोन लगा वो vivo का टी थ्री एक्स लगा। मिड रेंज के अंदर काफ़ी सारे फीचर्स बढ़िया हैं, इसके अंदर fast charger वगैरह भी दिया गया है और यहाँ पे आईपी रेटिंग भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। तो ये थी vivo की दोस्तों टी थ्री सीरीज़। इसके अंदर टी थ्री लाइट और टी थ्री एक्स और टी थ्री यहाँ पे ये तीन ही फ़ोन लॉन्च किए गए हैं, लेकिन तीनों काफ़ी बढ़िया फ़ोन है प्राइस रेंज के हिसाब से भी, और यहाँ पे इन पे जो डिस्काउंट वगैरह चल रहे हैं वो भी काफ़ी बढ़िया है। इसी के साथ दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर ने अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप किसी फ़ोन का कंपैरिजन आप देखना चाहते हैं तो ये चीज़ भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगा उसे फुलफिल करने की। इसी तरह दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन के साथ।